Hello friends, welcome to Safalta Mantra. दोस्तों, आज दोपहर की क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करते हैं और आज की क्लास में हम लोग कवर करने वाले हैं बाल विकास की मैराथन क्लास के अंतर्गत पूरे 300 प्रश्न एक साथ। आज की क्लास आप सभी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाली, जिसमें आपके अभी तक टेट एग्जाम में पूछे गए जो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं, एकदम चुने हुए 300 प्रश्नों को लेकर आए हैं और सभी क्वेश्चन वन लाइनर में दिए गए हैं, यानी कि सीधे सीधे क्वेश्चन और उनके आंसर। इसी प्रकार से आपके ईवीएस के कल मिलेंगे ऐसे क्वेश्चंस और अन्य सब्जेक्ट के भी तैयार हो रहे हैं, जो कि आपको एक से दो दिन में कंप्लीट क्वेश्चंस मिल जाएंगे। निश्चित मानिए आपको इसी प्रकार के क्वेश्चंस एग्जाम में मिलेंगे। बस अच्छे से सभी क्वेश्चंस को देखिए, तैयार करिए और याद करते रहिए। इसके अलावा कुछ पुरानी महत्वपूर्ण क्लासेस का लिंक नीचे दिया गया है, क्लास के एंड होते ही उन क्लासेस को जरूर देख लीजिएगा। सभी क्लासेस को तैयार करते रहिए। तो चलिए बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन पर। किस प्रकार के विकास से एकाग्रता और सृजनात्मकता का संबंध है? तो दोस्तों, बौद्धिक विकास यानी कि मानसिक विकास से आपका एकाग्रता और सृजनात्मकता का संबंध होता है। पहला क्वेश्चन कंप्लीट हो गया। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। प्रतिभाशाली बच्चों की पहचान की विधि है अवलोकन विधि, बुद्धि परीक्षण विधि, व्यक्तित्व परीक्षण विधि। इसके माध्यम से हम प्रतिभाशाली बच्चों को पहचान सकते हैं, उनको चुन सकते हैं। ये उसको पहचानने की विधियां होती हैं। आईक्यू टेस्ट, बुद्धिलब्धि टेस्ट, ये सभी आपके बच्चों को पहचान करने की विधियां होती हैं। अगला क्वेश्चन है, मनोविज्ञान प्रारंभ में किस विषय का अंग था? महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा चुका है। तो दोस्तों, ये दर्शन शास्त्र के अंतर्गत आता था। प्रारंभ में मनोविज्ञान साइकोलॉजी जो आता था आपका, ये दर्शन शास्त्र के अंतर्गत आता था। फोर्थ नंबर क्वेश्चन है, अभ्यास द्वारा सीखना किसका परिमार्जन है? तो अभ्यास के द्वारा सीखना व्यवहार का परिमार्जन है। व्यवहार को भी अभ्यास के रूप में ही लिया जाता है, तो ये इसी का रूप होता है। तो ये आपका व्यवहार इसका आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, छात्रों के द्वारा अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग किसको प्रभावित करता है? तो दोस्तों, जब अधिक से अधिक ज्ञानेंद्रियों का उपयोग होगा, और ज्ञानेंद्रियों का अधिक से अधिक उपयोग कब होता है? जब हम टीएलएम का प्रयोग करते हैं, अलग-अलग शिक्षण सामग्री का, सहायक सामग्री का प्रयोग सीखने के लिए करते हैं, तो इससे अधिगम उत्पाद और प्रक्रिया में परिवर्तन आता है और इन दोनों में वृद्धि होती है, उत्पाद में और प्रक्रिया में। याद कर लीजिएगा। अगला सिक्स नंबर क्वेश्चन है, सहपाठियों का दबाव जब सबसे अधिक प्रभाव डालता है तो वह अवस्था कौन सी होती है? तो दोस्तों, वो उत्तर किशोरावस्था होती है, जबकि सहपाठियों का जो दबाव होता है वो सबसे अधिक प्रभाव डालता है और ये किशोरावस्था का अंतिम चरण होता है। सहपाठी कह दें या समवयस्क कह दें या फिर इसके अलावा साथ के मित्र कह दें, ये उत्तर किशोरावस्था में सबसे अधिक आपको प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसी बच्चे का विद्यालय के मैदान में खेलते हुए निरीक्षण करना किस प्रकार का निरीक्षण है? तो दोस्तों, विद्यालय के मैदान में मैदान में खेलना वो क्लास में तो नहीं है ना, तो ये आपका इनफॉर्मल हो जाएगा, अनौपचारिकता के अंतर्गत आ जाएगा। अनौपचारिक निरीक्षण कहलाएगा। जब क्लास में पढ़ते समय लिया जाएगा तो वो आपका फॉर्मल होगा। कैसा होगा? फॉर्मल यानी कि औपचारिक निरीक्षण होगा। एट्थ नंबर क्वेश्चन है, एक बालक पहले पूरे हाथ को, फिर उंगलियों को और फिर हाथ और उंगलियों को एक साथ चलाना सीखता है। यह उदाहरण वृद्धि और विकास के किस सिद्धांत पर आधारित है? एकीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यूपी टेट में ऐसे क्वेश्चन बहुत बार देखने को मिले हैं। अगला क्वेश्चन है, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए क्या महत्वपूर्ण है? तो दोस्तों अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जो है वो विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। यानी कि बच्चे जो कुछ भी बोल रहे हैं, अपनी जिज्ञासा व्यक्त कर रहे हैं, प्रश्नोत्तर पूछ रहे हैं, उनको कभी भी मना नहीं करना, स्वतंत्र रूप से पूछने देना है। ये उनके मानसिक स्वास्थ्य को और उनके अंदर जो एक हीन भावना आ जाती है उसको दूर करता है। अगला क्वेश्चन है, अधिगमकर्ता में बढ़ते हुए क्रोध को रोकने के लिए अध्यापक को क्या करना चाहिए? तो बढ़ते हुए क्रोध को रोकने चाहिए बालक के दिन प्रतिदिन के मामलों पर कोई हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, यानी कि वो जो भी क्रिया कर रहा है उसे उसके मामलों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए, लेकिन निगरानी रखनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, सोलह वर्षीय नीरज अपने आप में पृथक स्वनियंत्रित व्यक्ति की भावना को विकसित करने का प्रयास कर रहा है, वह किसको विकसित कर रहा है? तो ये स्वायत्तता कहलाता है, यानी कि स्वयं के द्वारा नियंत्रित होकर अपनी भावनाओं को एक निश्चित वे में विकसित करने का प्रयास कर रहा है, ये स्वायत्तता कहलाता है। स्वायत्तता की परिभाषा होती है, याद कर लीजिएगा। अगला, रचनात्मक उत्तरों के लिए चाहिए तो मुक्त उत्तरीय प्रश्न, मुक्त उत्तर वाले प्रश्न जो होते हैं जिनका एक आंसर नहीं होता बल्कि अलग-अलग तरीकों से हम उन प्रश्नों को हल कर सकते हैं, वो आपके रचनात्मक, सृजनात्मक, क्रिएटिव प्रश्न उत्तर के अंतर्गत आते हैं। अगला बहुत महत्वपूर्ण यूपी टेट का सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चंस में से एक, स्टेनले हॉल के अनुसार अधिक तनाव और तूफान की अवस्था है कौन सी? किशोरावस्था। ये कैसी अधिक तनाव और तूफान की अवस्था स्टेनले हॉल ने इसको बताया था, याद कर लीजिएगा। अगला फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, बच्चों की झूठ बोलने की आदत को सुधार सकते हैं सच बोलने वाले बच्चों को पारितोषिक देकर, यानी कि ये आपके ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही होगा, जो आपको सही लगेगा। तो बच्चे जो झूठ बोलते हैं उनकी आदत कैसे हटा सकते हैं? जब हम सच बोलने वाले, सही बोलने वाले बच्चों को कोई उपहार देंगे, कोई पुरस्कार देंगे, पारितोषिक देंगे। फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन है, थॉर्नडाइक का कौन सा नियम सीखने में पुरस्कार और दंड के महत्व को बताता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये प्रभाव के नियम पर आधारित है। कल हमने आपको थॉर्नडाइक, स्किनर, कोहलर, पावलक इन सभी से संबंधित बिल्कुल आसान भाषा में सौ महत्वपूर्ण पॉइंट प्रश्नोत्तर कराए थे। लिंक नीचे दिया गया, उस क्लास को अधिक से अधिक संख्या में जरूर देख लीजिएगा, अंतिम समय है और ये सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक आपके होते हैं। अगला सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन है, कौन सा कारक बालक के व्यक्तित्व के विकास को प्रभावित करता है? अनुवांशिकता, भौतिक और सामाजिक वातावरण। तो दोस्तों कौन सा कारक है? अनुवांशिकता एक तो आपके व्यक्तित्व को यानी कि पर्सनालिटी डेवलपमेंट को प्रभावित करता है। इसके बाद आपका फिजिकल और जो इन्वायरमेंटल आपके जो एसेट्स होते हैं, वातावरण जो होता है, ये सभी चीज़ें आपके कारक होते हैं जो आपके व्यक्तित्व को, पर्सनालिटी को प्रभावित करते हैं। अगला क्वेश्चन है, उपचारात्मक विधि का प्रयोग किसके लिए किया जाता है? उपचारात्मक विधि जो होती है, जो समस्यात्मक बच्चे होते हैं, यानी कि जिनको किसी न किसी प्रकार की पढ़ने में, समझने में या किसी अन्य प्रकार की समस्या होती है, प्रॉब्लम होती है, उसके लिए हम उपचारात्मक विधि का प्रयोग करते हैं। पहले समस्या को समझते हैं, फिर उसका निदान करते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन है, एक बालक की संज्ञानात्मक शक्तियां जैसे कल्पना शक्ति, निर्णय लेने की क्षमता का संबंध बालक के किससे होता है? तो ये मानसिक विकास से संबंधित होता है, बुद्धि से संबंधित होता है, आईक्यू से संबंधित होता है, कुछ भी आपको ऑप्शन में मिल सकता है। तो इसमें आपकी कल्पना शक्ति, इमेजिनेशन पावर, जो आपकी निर्णय लेने की क्षमता होती है, वह अन्य बुद्धि से संबंधित क्षमताएं जो होती हैं, शक्तियां जो होती हैं, वो इसी के अंतर्गत आती हैं। 19 नंबर क्वेश्चन है, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल विधि किस पर आधारित होती है? तो निचली क्लास यानी कि प्राइमरी लेवल की जो खेल विधियां होती हैं वो बालक के विकास और वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांत पर आधारित होती हैं कि बालक के सर्वांगीण विकास के लिए मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों के आधार पर कौन सी खेल विधियां का प्रयोग किया जा सके जिससे बच्चे पढ़ भी सकें। इस प्रकार से इसका आंसर आपको मिल जाएगा। अगला क्वेश्चन है, बहिर्मुखी व्यक्तित्व का लक्षण क्या होता है? बहिर्मुखी व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का हमने प्रकार बताए थे, उसमें आपको बहिर्मुखी बताया था, अंतर्मुखी बताया था और एक उभयमुखी बताया था। तो मिलनसार, नेतृत्व शक्ति, आक्रामक स्वभाव, अभिव्यक्ति की क्षमता, दूसरों से मिलना जुलना, नेतृत्व करने की क्षमता, ये सभी आपके बहिर्मुखी व्यक्तित्व के अंतर्गत आती हैं। अगला क्वेश्चन है, अभिवृत्ति की विशेषता क्या होती है? तो दोस्तों अभिवृत्ति जो होती है प्रेरणात्मक होती है, अस्थायी होती है और सीखी जाती है। यानी कि जो आपके अंदर अभिवृत्ति है, किसी चीज़ को सीखने की जो आपके अंदर क्षमता है वो प्रेरणात्मक है, यानी कि आप दूसरे से प्रेरणा लेकर सीख सकते हैं। अस्थायी होती है, यानी कि जो आपको अच्छा लग जाएगा उसके अंदर के गुण आप लोग ले लेंगे, फिर ये दूसरा जो व्यक्ति अच्छा लग गया उसके गुण ले लेंगे, तो ये अस्थायी होता है और इसे सीखा जा सकता है। अगला क्वेश्चन है, सीखने पर प्रभाव डालने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं? तो दोस्तों जो सीखने पर प्रभाव डालते हैं उसमें आपकी थकान हो गई, आयु हो गई, रोग, स्मरण क्षमता और बौद्धिक क्षमताएं, ये सभी आपके अधिगम को यानी कि सीखने को प्रभावित करते हैं, कुछ सकारात्मक रूप से, कुछ नकारात्मक रूप से। अगला वाला क्वेश्चन है, बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव डालने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं जो उसके मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं? तो परिवार की गरीबी, परिवार के हालात, परिवार के जो रहन सहन है वो, स्नेह का अभाव, पारिवारिक क्लेश, ये सभी चीज़ें बालक के मानसिक स्वास्थ्य पर प्रभाव डालते हैं। अगला क्वेश्चन है 24 नंबर, बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है? संज्ञानात्मक विकास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो विद्यालय में और विद्यालय में के अंतर्गत क्लास में बच्चे का जो संज्ञानात्मक कॉग्निटिव डेवलपमेंट है यानी कि बौद्धिक क्षमता है, उसको हम सबसे अच्छा यहीं पर परिभाषित कर सकते हैं और ये स्किनर ने इसके बारे में बताया था। अगला, बुद्धि लब्धि संबंधी विशेषताएं कौन-कौन सी हैं? तो प्रतिभाशाली, बुद्धिमान, मंदबुद्धि, अल्पबुद्धि और जड़ बुद्धि, ये बुद्धि लब्धि आईक्यू के अंतर्गत जो अलग-अलग लेवल होती हैं उसके बारे में आपको बताया गया। ये पूरा चार्ट आपको करा चुके हैं, याद हो गया होगा। एक क्वेश्चन आपका हंड्रेड परसेंट बुद्धि लब्धि पर आधारित पूछा जाएगा, हर बार आता है। अगला क्वेश्चन है, बौद्धिक वातावरण को प्रभावित करने वाला सबसे महत्वपूर्ण कारक कौन सा है? तो दोस्तों विद्यालय का वातावरण जो है सबसे महत्वपूर्ण कारक होता है, जो कि बौद्धिक वातावरण को प्रभावित करता है। जो कि बौद्धिक वातावरण को कौन प्रभावित करता है? विद्यालय का वातावरण। अगला, किस क्षेत्र में एनसीईआरटी मनोविज्ञान का प्रयोग कर रहा है, यानी कि इनमें से कौन सा क्षेत्र है? तो पुस्तकों के निर्माण करने के लिए, यानी कि बच्चों के लिए जो पाठ्यक्रम तैयार हो रहा है, जो बुक्स तैयार की जा रही हैं, उसमें एनसीईआरटी जो वो साइकोलॉजी का, चाइल्ड साइकोलॉजी का प्रयोग करके तैयार की जा रही है, ताकि बच्चों का पढ़ने में मन लगा रहे, वो उन चीज़ों को अच्छे से ग्रहण कर सकें, उनके समझ में आए। अगला क्वेश्चन है, किसी बालक की मनोगत्यात्मक गतिविधि क्या है? खेलना, लिखना, गेंद फेंकना, ये मनोगत्यात्मक गतिविधि के अंतर्गत आती है। याद कर लीजिएगा, तीनों महत्वपूर्ण बिंदु हैं। क्वेश्चन इस प्रकार का पूछा जा चुका है। अभी आपको जब 2011 से 18 तक के क्वेश्चंस कराएंगे तो उसमें आपको ये सभी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, अच्छे से आप लोग देख लीजिएगा। सभी आपके लिए डेली तीन क्लासेज लाते हैं, उनको जरूर देख लेना। अगला क्वेश्चन है, पियाजे के अनुसार विकास की प्रथम अवस्था जन्म से दो वर्ष की जो अवस्था है में बच्चा अधिक उपयुक्त प्रकार से जिसके द्वारा सीखता है वो क्या है? इंद्रियों का प्रयोग। इंद्रियों के प्रयोग से वो सबसे अच्छे तरीके से, इसीलिए इस अवस्था को इंद्रियगामक, इंद्रिय जनित अवस्था के नाम से भी जाना जाता है, सेंसोरी मोटर अवस्था के नाम से जाना जाता है, पहली अवस्था जो बताई थी। अगला, कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए शिक्षण का सबसे अच्छा तरीका क्या है? सृजनात्मक क्रियाकलाप, यानी कि उनको, अ, कुछ अच्छे प्रकार के सृजनात्मक ऐसे बुद्धि से जुड़े हुए प्रश्न दे देना ताकि वो अपने माध्यम से क्रियाकलाप करके उन चीज़ों को सीख सकें। अगला, केस अध्ययन, केस स्टडी किस प्रकार की विधि है? ये वैज्ञानिक विधि होती है। केस स्टडी आपको याद होगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा मनोविज्ञान की क्या एक सीमा है? तो दोस्तों वैयक्तिक विभिन्नताओं की समस्या जो है ये शिक्षा मनोविज्ञान की एक लिमिटेशन होती है। वैयक्तिक विभिन्नताओं की समस्या यानी कि प्रत्येक बालक की अलग-अलग बुद्धिलब्धि है, तो उसके आधार पर पाठ्यक्रम तैयार करना, सिलेबस बनाना और पुस्तकें तैयार करना, ये एक लिमिटेशन बन जाती है, एक समस्या बन जाती है। अगला क्वेश्चन है, कोहलबर्ग के अनुसार वह स्तर जिसमें बालक की नैतिकता दंड के भय से नियंत्रित रहती है, कौन सी अवस्था है? पूर्व नैतिक अवस्था। ये आपको पूर्व नैतिक अवस्था के अंतर्गत, अ, जो बालक है वो दंड के डर से, दंड, दंड के कारण अपनी नैतिकता, मोरलिटी को नियंत्रित करके रखता है। अगला, पियाजे के चार चरण कौन-कौन से? इंद्रियगामक, पूर्व संक्रियात्मक, अमूर्त संक्रियात्मक और औपचारिक संक्रियात्मक। चारों की एज सामने दी गई है, जल्दी से देख लीजिएगा, चूंकि यूपीटेट में ज़्यादा नहीं आता है इसलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, बाल्यकाल होता है छः से बारह वर्ष का होता है। बाल्यकाल हमने आपको बताया था जीरो से पाँच या जीरो से छः होता है शैशवावस्था, फिर बाल्यावस्था, और बारह से अठारह आपका होता है किशोरावस्था। ये एक एवरेज रूप में आपको बता दिया गया, इसके बाकी अलग-अलग रूप हैं जिसमें उत्तर बाल्यावस्था इस प्रकार से भी दिया रहता है। अगला क्वेश्चन है, विद्यार्थियों को विद्यालय में खेल क्यों खेलने चाहिए? क्योंकि यह सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करते हैं, इसलिए खेल आवश्यक होते हैं। अगला, एक बालक कक्षा में सीखे गए गणित का प्रयोग किसी अन्य विषय के प्रश्नों को हल करने में करता, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। तो ये आपका सकारात्मक स्थानांतरण होता है, पॉजिटिव ट्रांसफर ऑफ लर्निंग होता है। जब कहीं आपको मदद मिले तो वो पॉजिटिव होता है, कहीं मदद ना मिले नुकसान हो तो निगेटिव होता है, और उदासीन रहे तो शून्य अंतरण के अंतर्गत आता है। अगला क्वेश्चन है, शिक्षण सबसे अधिक प्रभावी होता है जब विद्यार्थियों को उनके मानसिक स्तर के अनुरूप शिक्षा दी जाती तब शिक्षण जो होता है सबसे अधिक प्रभावी होता है, सबसे अधिक आपको प्रभावित करता है। अगला, शिक्षा बच्चों की में सहायक होती है, किसमें सहायक होती है? सर्वांगीण विकास में। जो एजुकेशन होती है वो बालकों के सर्वांगीण विकास में बहुत अच्छा योगदान निभाती है और उनमें सहायक होती है। अगला, सामान्य परिपक्वता के पहले प्रशिक्षण करना प्रायः सभी दृष्टिकोण से हानिकारक होता है, यानी कि जब तक बालक मैच्योरिटी लेवल पर ना पहुंचे तब तक अगर हम उसके आगे के बारे में उसे ट्रेनिंग देने लगेंगे तो वो हानिकारक भी सिद्ध हो जाता है। अगला, विज्ञान में मूल्यांकन सभी क्रियाकलापों का एकीकृत भाग होता है, यानी कि मूल्यांकन सभी क्रियाकलापों के बाद, सभी के टेस्टिंग के बाद एकीकृत रूप में होता है। अगला, मनोविज्ञान का क्षेत्रवाद का सिद्धांत। कल ही आपसे क्वेश्चन मैंने आपसे पूछा था जब आपको सिद्धांत से संबंधित 100 क्वेश्चंस कराए थे, उसमें आपको बताया था क्षेत्रवाद का सिद्धांत पूछा था हमने, जो कि कर्ट लेविन ने दिया था 1917 में। इसके अंतर्गत इन्होंने बताया था कि व्यक्ति के संसार का परिमार्जन ही अधिगम है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस बार आपके यूपीटेट में पूछे जाने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, इसीलिए बता दिया। और गेस्टाल्टवाद के अंतर्गत ये मनोवैज्ञानिक आते हैं कर्ट लेविन। अगला क्वेश्चन है, एक कक्षा में शिक्षक के पढ़ाने के लिए बाल केंद्रित उपागम का प्रयोग किया गया। बाल केंद्रित उपागम क्या होता है, बाल केंद्रित विधि क्या होती है? जिसमें बालक स्वयं भाग लेता है, यानी कि बालक को केंद्र मानकर बालक के अनुसार उसे जो समझ में आता है, जो पढ़ सकता है, उसके आधार पर शिक्षण कार्य कराया जाता है, तो वो बाल केंद्रित उपागम या बाल केंद्रित शिक्षा के अंतर्गत आता है। निचली कक्षाओं में पढ़ाते समय एक शिक्षक को प्राथमिकता देनी चाहिए। कहानी कथन को, किसको प्राथमिकता देनी चाहिए? कहानी कथन को प्राथमिकता देनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, पद संवेगात्मक क्रांति किस अवस्था से अधिक जुड़ा हुआ है? तो दोस्तों संवेगात्मक क्रांति पद जो आपका दिया गया है किशोरावस्था से संबंधित है, क्योंकि किशोरावस्था में आपके संवेग जो होते हैं वो बहुत तीव्र होते हैं, साथ ही साथ कैसे होते हैं हमने आपको बताया था उग्र होते हैं। कैसे होते हैं? उग्र। महत्वपूर्ण है, इस पर भी आपके लगभग 150 पॉइंट सभी अवस्थाओं पर भी बता चुके हैं, 160 पॉइंट वो भी जरूर देख लीजिएगा। इसीलिए इसको संवेगात्मक क्रांति के अंतर्गत रखा जाता है। संवेगात्मक क्रांति का अर्थ क्या होता है? तो संवेगों में पूर्ण परिवर्तन या नए संवेगों का प्रतिस्थापन या फिर संवेगों का उग्र होना, ये आपके संवेगात्मक क्रांति के अंतर्गत आता है, जो कि किशोरावस्था में होती है। अगला, व्यवहार का संवेगात्मक पहलू किससे संबंधित है? तो दोस्तों ये सीखने के मनोवैज्ञानिक पक्ष से, साइकोलॉजिकल जो साइड होती है उससे संबंधित होता है।
अगला है, एक व्यक्ति की जीवन में नाम व प्रशंसा कमाने की इच्छा है, किस प्रकार का अभिप्रेरक है? तो दोस्तों ये आंतरिक अभिप्रेरक है। प्रत्येक व्यक्ति जो है वो अंदर से क्या चाहता है कि हमारा नाम हो, हमारी प्रशंसा कर की जाए और अच्छे से अच्छे अंक लेकर अच्छे स्थान पर पहुंचे। तो ये आपका आंतरिक रूप से अभिप्रेरित बालक है, यही वाला आंसर सही हो जाएगा, याद कर लीजिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। आप लोग भी अगर आंतरिक रूप से अभिप्रेरित हैं तो निश्चित मानिए 120 प्लस अंक आप लोगों के कहीं नहीं गए, पूरी तरह से मोटिवेट होकर बिना किसी टेंशन के पेपर करिएगा। अगला क्वेश्चन है, मानव विकास की सुनहरी अवस्था किसको कहा जाता है? तो दोस्तों ये बाल्यावस्था को कहा जाता है, मानव विकास की सुनहरी अवस्था, और साथ ही साथ मिथ्या परिपक्वता की अवस्था भी कहा जाता है, मिथ्या काल भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, संपुष्ट पर कार्यक्रम जरूरी होते हैं, प्रतिभाशाली बालकों के लिए संपुष्ट कार्यक्रम जरूरी होते हैं। इरफान खिलौने तोड़ता है तथा उसके अवयवों को देखने के लिए उसे अलग-अलग करता है, तो आप क्या करेंगे? तो उसकी जिज्ञासा की प्रग-, प्रवृत्ति को बढ़ावा देंगे और उसकी ऊर्जा को सही दिशा में प्रदान करेंगे। यानी कि, अ, वैसे तो उसने खिलौना तोड़ा लेकिन उस समय उसको टोकेंगे नहीं, पहली बात उसके अंदर जिज्ञासु प्रवृत्ति है, अ, तो उसका, उसको बढ़ावा देंगे, मना नहीं करेंगे, लेकिन उसे एक सही दिशा देंगे, उसे सही दिशा की ओर ले जाएंगे ताकि वो अपनी ऊर्जा का प्रयोग सकारात्मक रूप में कर सके। अगला एक सिद्धांत के रूप में निर्मितवाद अधिगमकर्ता की स्वयं के शब्दों का निर्माण करने की भूमिका पर जोर देता है, यानी कि स्वयं अपने द्वारा किए गए कुछ क्रिएटिव कार्य, रचनात्मक कार्य को बढ़ावा देने की भूमिका पर जोर देता है। अगला बहुबुद्धि सिद्धांत हार्वर्ड गार्डनर ने दिया था। अगर पूछा गया तो सिर्फ इतना ही आता है यूपीटेट में, ज़्यादा अंदर का नहीं पूछा जाएगा। इसके साथ ही साथ आज आप लोगों ने न्यूज़पेपर में भी देखा होगा यूपीटेट में इस बार कुछ परिवर्तन होने की संभावना, यानी कि पैटर्न में, क्वेश्चंस के तरीके में निश्चित आपको कुछ ना कुछ परिवर्तन देखने को मिला है। हो सकता है कुछ क्वेश्चंस आपको पेडोगॉजी के भी देखने को मिल जाएं, क्योंकि आप लोग पूरा रिवीजन कर रहे हैं तो उसके अंतर्गत आपको पेडोगॉजी के क्वेश्चंस भी कराए दे रहे हैं, ताकि अगर क्वेश्चंस आते हैं तो आप लोग आसानी से उनको कर सकते हैं। वैसे 5 नंबर से ज़्यादा कोई परिवर्तन नहीं होगा, लेकिन फिर भी जो हो रहा है वो अच्छे से समझ कर दीजिएगा, बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगला, चिंतन अनिवार्य रूप से है, एक संज्ञानात्मक विधि है। चिंतन हमने आपको पढ़ाया था क्या है, थॉट्स जो होते हैं ये संज्ञानात्मक विधि होती है। अगला, जन एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता, जब एक क्षेत्र का अधिगम दूसरे क्षेत्र के अधिगम में सहायता करता तो वो कैसा होता, सकारात्मक, धनात्मक या फिर पॉजिटिव अंतरण या स्थानांतरण होता है। अगला है, हम में से कुछ लोग जो लंबे हैं, कुछ छोटे हैं, कुछ गोरे हैं, कुछ काले हैं, कुछ मजबूत हैं, कुछ कमजोर हैं, यह कथन किस चीज़ को स्थापित करता है, किससे संबंधित है? तो जाहिर तौर पर जब सब में कुछ ना कुछ विभिन्नता पाई जा रही, सब में कुछ ना कुछ डिफरेंसेस हैं, तो ये वैयक्तिक विभिन्नता का इंडिविजुअल डिफरेंस के सिद्धांत पर आधारित है। याद कर लीजिएगा, एक नंबर आपका 100% पूछा जाएगा।
अगला क्वेश्चन है, दुर्बलीकरण बाधा है, तो ये कार्यात्मक स्तर पर दुर्बलीकरण क्या है, ये बाधा के रूप में देखा जाता है। जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की अवस्थाओं के अनुसार पूर्व प्रत्यात्मक काल के रूप में किसे जाना जाता है? पूर्व प्रत्यात्मक काल को पूर्व संक्रियात्मक काल के रूप में जाना जाता है, याद कर लीजिएगा, पूर्व प्रत्यात्मक काल याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक अच्छा विद्यालय वह है जो बालक के सामाजिक स्तरीकरण को समझे और कक्षा में वातावरण को प्रगतिशील और प्रेरणास्पद बनाए। एक अच्छा विद्यालय और एक अच्छा शिक्षक जो है उसका भी यही कार्य होता है, याद कर लीजिएगा। अगला, बुद्धि समावेशित करती है अभिसारी चिंतन को। बुद्धि समावेशित करती है किसको? अभिसारी चिंतन को। एक अन्य क्वेश्चन आपका जो यूपीटेट की दृष्टि से महत्वपूर्ण है वो आपका है सृजनात्मकता जो होती है आपकी वो अपसारी चिंतन के अंतर्गत आती है। अपसारी चिंतन पर आधारित एक नंबर का क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। और सृजनात्मकता को अभिसारी चिंतन के अंतर्गत सिर्फ एक मनोवैज्ञानिक ने रखा था, गिलफोर्ड ने। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिएगा, समझते रहिएगा। डेली तीन क्लासेस कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को लेकर आ रहे हैं, अच्छे से समझते रहिएगा। आज सुबह आपको हिंदी की क्लास में कुछ क्वेश्चंस कंफ्यूजन की वजह से गलत हो गए थे, जिनको मैं आपको कल सुबह की क्लास में करेक्ट कर दूंगा, उसके लिए क्षमा चाहते हैं दोस्तों। बस आप लोग सहयोग करते रहिए, मैं कल तक आपके जो भी क्वेश्चंस गलत हुए उनको करेक्ट करके बता दूंगा। तो कुछ आंसर की वगैरह ऊपर नीचे होने की वजह से इस प्रकार की गलती हो गई थी और जल्दबाजी में ध्यान नहीं दे पाए। ये सभी क्वेश्चंस याद करते रहिएगा, एकदम सिलेक्टेड इंपॉर्टेंट तैयारी के क्वेश्चंस आपके लिए लेकर आ रहे हैं। एक अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण क्या होता है? तो ये अच्छा संप्रेषण कौशल, यानी कि सबसे अच्छी कम्युनिकेशन स्किल जो होती है वो एक अच्छे शिक्षक का सबसे महत्वपूर्ण गुण होता है, यानी कि बिना किसी डांट के या चिल्लाने के अपेक्षा अच्छे संप्रेषण का प्रयोग करना। अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षक के लिए कठिन है, क्योंकि तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व न-, यहाँ तक क्वेश्चन है। देखिए, अधिगम कार्य के लिए विद्यार्थियों की तत्परता का आकलन करना शिक्षक के लिए कठिन है, क्योंकि तत्परता के सभी तत्व एक साथ परिपक्व नहीं होते हैं, इस वजह से याद कर लीजिएगा। अगला, तत्परता का सिद्धांत दिया था किसने? थॉर्नडाइक ने, याद रखिएगा, पूछा जा सकता है आपका। और नियम दिया था, ये मुख्य नियम के अंतर्गत आता है, सीखने के नियम के अंतर्गत। तो तत्परता के तत्व कौन-कौन से बताए गए थे? परिस्थितियां, सामाजिक परिवेश, अभिप्रेरणा स्तर, बुद्धि का विकास और इसके बाद आपका विषय वस्तु की समझ। ये सभी चीज़ें आपके तत्परता के महत्वपूर्ण तत्व हैं, इनके आधार पर आपका तत्परता का नियम कार्य करता है। अगला महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, एक शिक्षण विधि में दो या अधिक शिक्षक सहयोग पूर्वक विषयों की योजना बनाते हैं, पूरा करते हैं तथा सदैव विद्यार्थियों पर इसके प्रभाव का मूल्यांकन आवर्ती रूप से करते हैं। यह विधि क्या है? तो ये टोली शिक्षण कहलाती है, यानी कि ग्रुप टीचिंग के अंतर्गत आती है। इसका विकास संयुक्त राज्य अमेरिका में 1950-60 के मध्य हुआ था, इसे ग्रुप टीचिंग के अंतर्गत रखा गया है। अगला, अभिसारी चिंतन जो होता है किस नाम से जाना जाता है? निगमनात्मक चिंतन के महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है, जिसमें आपको डायरेक्टली बिना किसी एक्स्ट्रा, एक्स्ट्रा एफर्ट के डायरेक्ट क्वेश्चन आंसर दिए गए, यानी कि आपको अधिक बुद्धि लगाने की जरूरत नहीं है। बाकी आपके सृजनात्मकता किसके अंतर्गत आती है? अपसारी चिंतन के अंतर्गत, उसे out of the box, brainstorming व अन्य नामों से भी जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है आपका, सामाजिक नियमों व कानूनों के विरुद्ध व्यवहार करने वाला बालक कहलाता है। तो ये दोस्तों बाल अपराधी कहलाता है, जो बालक इस प्रकार के नियमों के विरुद्ध व्यवहार करता है या फिर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है, समावेशी शिक्षा से क्या तात्पर्य है? तो दोस्तों समावेशी शिक्षा, एक क्वेश्चन आपका यूपीटेट में निश्चित आएगा। नियमित विद्यालयों में सभी प्रकार के बालकों को बिना किसी भेदभाव के एक साथ शिक्षण कार्य कराना, एक साथ बैठाल कर पढ़ाना, अलग-अलग शिक्षण विधियों का प्रयोग करना, ये सभी चीज़ें आपकी इंक्लूसिव एजुकेशन के अंतर्गत आती हैं, समावेशी शिक्षा के अंतर्गत आती हैं। अगला क्वेश्चन है, बाल अंतर्बोध परीक्षण सीएटी के नाम से जाना जाता है, चाइल्ड एप्टीट्यूड टेस्ट, लियोपार्ड वैलक ने इसका निर्माण किया था 1948 में। लियोपार्ड वैलक ने। यूपीटेट की दृष्टि से एकदम सिलेक्टेड क्वेश्चन है, याद करते रहिएगा, इस प्रकार के क्वेश्चन आपको जरूर देखने को मिलते हैं। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र, लिंग भेद, शारीरिक रचना, मानसिक योग्यताएं हैं, व्यक्तिगत विभिन्नताओं के जो क्षेत्र होते हैं। अगला, विद्यार्थियों में अभिप्रेरणा विकास करने के लिए एक शिक्षक को क्या-क्या करना चाहिए? नई तकनीकी का प्रयोग करना चाहिए, नई विधियों का प्रयोग करना चाहिए। किसको? एक विद्यार्थी को अभिप्रेरणा के विकास करने के लिए, प्रेरित करने के लिए, मोटिवेट करने के लिए। 70 क्वेश्चंस हो चुके हैं, जल्दी से देखते रहिए, कम से कम समय में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कवर करा रहे हैं, याद करते रहिएगा। अगला क्वेश्चन अच्छा है, शिक्षा अधिकार अधिनियम 2009 के क्रियान्वयन के बाद कक्षा कक्ष में क्या परिवर्तन हुए? ये अप्रभावित हुए क्योंकि शिक्षा का अधिकार विद्यालय की कक्षा की औसत आयु को प्रभावित नहीं करता है। किसको नहीं प्रभावित करता है? औसत क्लास को प्रभावित नहीं करता है। अगला क्वेश्चन है आपका, शिक्षण क्या है? तो शिक्षण क्या है? कला और कौशल दोनों के अंतर्गत आता है। 72 नंबर क्वेश्चन है, शिक्षण किसके अंतर्गत आता है आपका? तो ये कला और कौशल दोनों के अंतर्गत आता है। 73 नंबर क्वेश्चन है, प्रयोगात्मक विधि को सर्वप्रथम प्रस्तावित किया किसने? विलियम वुंट ने। इन्होंने सबसे पहली प्रयोगशाला भी लगाई थी, मनोविज्ञान की सबसे पहली प्रयोगशाला किसने लगाई थी? विलियम वुंट ने लगाई थी, 1879 में लगाई थी, याद होगा आप लोगों को। और कहाँ पर? लिपजिंग शहर में लगाई थी, जर्मनी के लिपजिंग नामक शहर में। अगला क्वेश्चन है, मानव आवश्यकताओं का पदानुक्रम सिद्धांत अब्राहम मैस्लो ने दिया था। इसे आवश्यकता पदानुक्रम का सिद्धांत भी कहते हैं, मांग का सिद्धांत भी कहा जाता है। याद कर लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, जिसमें इन्होंने इस प्रकार का चार्ट बनाकर कुछ आवश्यकताओं को बताया था। अगला क्वेश्चन है, अब्राहम मैस्लो की एक बुक है, उसका क्या नाम है? अ थियरी ऑफ ह्यूमन मोटिवेशन। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, 1946 में इनकी बुक आई थी, a theory of human motivation, Abraham Maslow की बुक है, याद कर लीजिएगा। अगला है आपका जिला प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम, जो आपका डिस्ट्रिक्ट प्राइमरी एजुकेशन प्रोग्राम जो होते हैं डीपीईपी, याद होगा आप लोगों को पढ़ाया था हमने। डीपीईपी कब लागू किया गया था? 1946 में।
तो दोस्तों इस क्वेश्चन में थोड़ा सा करेक्शन कर लीजिएगा। डीपीईपी जो लागू किया गया था, ये देखिए सबसे पहले इसकी चर्चा 1986 में की गई थी नई शिक्षा नीति में, लेकिन ये जो लागू हो पाया था उन्नीस सौ चौरानवे में, 1994 में लागू हो पाया था, इसलिए यहाँ पर थोड़ा करेक्शन कर लीजिएगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। अधिगम के मुख्य क्षेत्र कौन से हैं? अधिगम के मुख्य क्षेत्र कौन से हैं बताइए जल्दी से। तो अधिगम के मुख्य क्षेत्र के अंतर्गत आपका आ जाता है संज्ञानात्मक, भावात्मक और क्रियात्मक विकास के अंतर्गत ये आता है सीखना। अगला क्वेश्चन है, एक सजीव कक्षा स्थिति में सबसे अधिक संभावित क्या है? शिक्षक छात्र वार्ता। सजीव कक्षा यानी कि क्लास को जीवित रखने के लिए, क्लास को अच्छे से चलाने के लिए सबसे अधिक संभावित होता है शिक्षक छात्र के बीच में जो वार्ता होती है वो। अगला पुनर्बलन, यूपी टेट का महत्वपूर्ण टॉपिक है, क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो पुनर्बलन होता है यानी कि पुनः बल देना, अगर सीधे शब्दों में क्या यानी कि किसी चीज़ को बार बार करने के लिए अभ्यास के बारे में कहना। तो ये आपका कितने प्रकार का होता है? तीन प्रकार का। एक होता है सकारात्मक, एक शारीरिक, एक नकारात्मक। इस प्रकार से हम लोग इसे लिखते हैं। तो शाबाशी, प्रशंसा, पुरस्कार, ये आपके पुरस्कार नहीं, शाबाशी देना यानी कि आपके भौतिक पुरस्कार को छोड़कर जो आपके इस प्रकार के पुरस्कार होते हैं, ये आपके सब सकारात्मक शाब्दिक पुनर्बलन के अंतर्गत आते हैं। फिर आपका शारीरिक दंड हो गया, ये भी एक प्रकार का नकारात्मक ही होता है। फिर इसका डांटना वगैरह ये आपका शाब्दिक नकारात्मक पुनर्बलन के अंतर्गत होता है। अगला क्वेश्चन है, व्यक्तित्व का समाज समाजशास्त्रीय प्रकार सिद्धांत किसने दिया था? तो ये स्प्रेंजर ने दिया था, समाजशास्त्रीय प्रकार का सिद्धांत। अगला, एक शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण चुनौती क्या होती है? तो एक शिक्षक की सबसे महत्वपूर्ण चुनौती होती है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया को आनंदप्रद यानी कि रुचिपूर्वक क्लास को कैसे चला सके, ये सबसे महत्वपूर्ण होता है। अब आपकी क्लास लगभग तीस मिनट से चल रही है, आप लोग क्लास को अच्छे से देख रहे हैं, क्यों? क्योंकि आप लोगों को ये चीज़ सीखनी है। लेकिन जब यही बात प्राइमरी लेवल के छोटे बच्चों के लिए होगी तो उसे क्लास को रुचिकर कैसे बनाया जाए, ये शिक्षक की सबसे बड़ी चुनौती बनी रहती है। अगला क्वेश्चन है, एक शिक्षक को कक्षा को में कार्य करना चाहिए किस प्रकार से? लोकतांत्रिक रूप से, प्रजातांत्रिक रूप से, यानी कि बिना किसी पार्शियलिटी के, बिना किसी भेदभाव के डेमोक्रेटिकल वे में करना चाहिए। अगला क्वेश्चन है, अधिगम का सबसे उपयुक्त कार्य क्या है? तो दोस्तों ये व्यवहार परिवर्तन ये अधिगम का सबसे उपयुक्त कार्य है, याद कर लीजिएगा। बालक का चिंतन किसके द्वारा प्रदर्शित होता है? आत्मकेंद्रितता के द्वारा, सजीवतावाद के द्वारा, यथार्थवाद के द्वारा बालक के चिंतन को प्रदर्शित किया जा सकता है। अगला, फ्रोबेल ने किस खेल पर प्रमुख बल दिया? तो इन्होंने गेंद के खेल पर बल दिया था अपने किंडरगार्टन विध के अंतर्गत, जिसे हिंदी में हम लोग बालक का उद्यान के रूप में या फिर बालवाड़ी के रूप में जानते हैं। ये क्वेश्चन आपका बन सकता है। बालवाड़ी विधि किसने दी थी? फ्रोबेल ने ही दी थी। ये किंडरगार्टन विधि का हिंदी रूप है। ये देखिए अगला क्वेश्चन आ गया, किंडरगार्टन विधि जो कि एक प्रकार की खेल शिक्षण विधि के अंतर्गत आती है। फ्रोबेल ने इसके बारे में बताया था। अगला क्वेश्चन है, प्रोजेक्ट शिक्षण विधि किसने दी थी? प्रोजेक्ट शिक्षण विधि जॉन डीवी ने। इसके अलावा दोस्तों आपके प्रयोग जो आपकी प्रगतिशील शिक्षा थी वो उसके बारे में भी इन्होंने बताया था, और छात्र केंद्रित शिक्षा के भी जनक यही माने जाते हैं, जॉन डीवी, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है तब वह जल्दी और प्रतिभाशाली तरीके से सीखता है, यह सिद्धांत किसने बताया था? तो ये दोस्तों थॉर्नडाइक ने अपने सीखने के नियम के अंतर्गत बताया था कि जब बालक सीखने के लिए तैयार होता है, यानी कि जो चीज़ उसे अच्छी लगती है उस चीज़ को वो जल्दी से सीख लेता है, और जिसमें उसका मन नहीं लगता उस चीज़ को सीखने में उसको टाइम लग जाता है। तो ये थॉर्नडाइक ने अपने सीखने के मुख्य नियम के अंतर्गत दिया था। तीन मुख्य नियम दिए थे, पांच गौण नियम दिए थे, याद कर लीजिएगा। कहीं कहीं छः भी देखने को मिलते हैं, तो इनकी संख्या कभी नहीं पूछी जाती है, लेकिन फिर भी मुख्य नियम तीन दिए थे, तत्परता का, प्रभाव का और अभ्यास का, ये तीन नियम दिए थे। अगला क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड किसका परिणाम था? तो दोस्तों ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड जो चलाया गया था ये राष्ट्रीय शैक्षिक योजना नई, जो आपकी नई शिक्षा शैक्षिक योजना आई थी उन्नीस सौ छियासी में, इसके अंतर्गत ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड एक शामिल किया गया था, जो कि राजीव गांधी जी के कार्यकाल में लागू किया गया था। और इसका उद्देश्य प्रत्येक विद्यालय में जो पढ़ने से संबंधित प्राइमरी जो चीज़ें होती हैं, जैसे आपका बोर्ड हो गया, चौक हो गई, चार्ट हो गया, ये सभी चीज़ें जो भौतिक सामग्रियां मुख्य रूप से पढ़ने के लिए चाहिए वो सभी प्रत्येक विद्यालय में पहुंचाना इसका उद्देश्य था। ये उन्नीस सौ छियासी में लागू हुआ था, याद कर लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति वैधानिक रूप से दृष्टिबाधित है, यदि उसका विजन क्षेत्र बीस डिग्री है, जब उसकी विजुअल एक्चुअलिटी क्या होगी? तो दोस्तों अत्यधिक उपयुक्त सुधार के साथ ठीक आंख से छः बटे साठ से कम होगी। इस प्रकार के क्वेश्चन अब ज़्यादा पूछे नहीं जाते हैं, एक दो आ जाते हैं तो देख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, सृजनात्मक चिंतन सदैव कैसा होता है? तो सृजनात्मक और रचनात्मक दोनों एक दूसरे से ही संबंधित हैं। क्रिएटिविटी, जब आपके अंदर क्रिएटिविटी होगी तभी तो आप नई नई चीज़ों को अपने द्वारा स्वयं से कर सकते हैं। इसी चीज़ को सृजनात्मकता कहा जाता है, यानी कि बिना किसी की नकल किए स्वयं के द्वारा किया गया कोई कार्य करना। अगला, विकास की कौन सी अवस्था को तनाव और तूफान की अवस्था कहा गया है? यह आपका स्टेनले हॉल का कथन है। किशोरावस्था को इन्होंने तनाव, तूफान और आ, कुछ अन्य चीज़ें बताई थी, उनकी अवस्था बताया था, याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अगला आपका क्वेश्चन, फ्रायड की विकास अवस्थाओं के अनुसार किस अवस्था को प्रारंभिक विद्यालय आयु समझा गया? तो मुखावस्था को इन्होंने प्रारंभिक विद्यालय की अवस्था बताया था। सिगमंड फ्रायड ने जो विकास की अवस्थाओं के बारे में बताया था, उन्होंने मुखावस्था को प्रारंभिक विद्यालय की आयु समझा था। अगला क्वेश्चन है, अभिप्रेरित बालक के मुख्य गुण कौन से होते हैं? तो दोस्तों सीखने की इच्छा, सीखने में अन्वेषण और आकांक्षा स्तर। अन्वेषण होता है दोस्तों खोज, यानी कि खोज खुद के द्वारा कैसे नई नई शिक्षण, नए नई चीज़ों को सीखा जा सके। आकांक्षा स्तर यानी कि आप किस प्रकार से आपके अंदर उस चीज़ को सीखने की आंतरिक पावर है, विल पावर है। अगला, सतत और व्यापक मूल्यांकन के कार्य, संचित अभिलेख, दत्त कार्य और एन जो आपके रिकॉर्ड वगैरह होते हैं वो सभी चीज़ें इसके अंतर्गत आ जाते हैं। सीसीई के रूप में जाना जाता है। महत्वपूर्ण एक अंक आपका यहाँ से जरूर आएगा। अगला क्वेश्चन है, विशेष अवधि के दौरान विकास प्रगति करता है लेकिन इस अवधि में समायोजन के लिए विराम करता है, यह विकास के किस नियम को अनुसरित करता है? चक्राकार प्रगति, यानी कि विकास जो है हमेशा चलता रहता है लेकिन एक विशेष अवधि होती है जिसमें विकास तीव्र गति से चलता है, फिर वो उसकी गति धीरे होती है, तेज होती है। ये आपके चक्राकार प्रगति के नियम के अंतर्गत आता है। अगला, डिसग्राफिया किससे संबंधित है? तो दोस्तों डिसग्राफिया लिखने संबंधी अक्षमता से संबंधित, लिखने संबंधी जो आपका दोष है, अधिगम दोष है, उससे संबंधित होता है, उसका नाम है डिसग्राफिया। 97 नंबर क्वेश्चन है, याद कर लीजिएगा, एक एक क्वेश्चन को समझते रहिएगा। अगला क्वेश्चन है आपका, देखिए जल्दी से अगला क्वेश्चन क्या दिया गया है, बहुत अच्छा 98 नंबर क्वेश्चन है और ये आपका दिया गया है, सीखने का वह सिद्धांत जो केवल अवलोकित व्यवहार पर निर्भर है, सीखने के किस सिद्धांत से जुड़ा हुआ है? तो ये आपका संज्ञानात्मक सिद्धांत है जो जीन पियाजे ने दिया था, कॉग्निटिव थ्योरी, इससे संबंधित है। इन्होंने इसके अंतर्गत अवलोकित व्यवहार को बताया था, याद कर लीजिएगा। अगला 99 नंबर क्वेश्चन है, शिक्षा में समावेशन का क्या अर्थ है? यह भी इनके इसी सिद्धांत के अंतर्गत आया था, समावेशन और सभी विद्यार्थियों को शिक्षा की मुख्य धारा से जोड़ना और किसी भी रूप में उनको मुख्य धारा से जोड़कर शिक्षण कार्य एक साथ कराना समावेशन या समावेशी शिक्षा कहलाता है। अगला, कोहलबर्ग के नैतिक विकास के सिद्धांत के अनुसार किस अवस्था में लोगों की आशा व इच्छाओं की पूरी करने के संदर्भ में सही या गलत का निर्णय लेते हैं? तो दोस्तों ये उत्तर परंपरागत अवस्था में होता है, इसका आपका तीसरा जो चरण बताया गया था वो सही हो जाएगा। 101 नंबर क्वेश्चन है और आज के क्लास में इतने ही क्वेश्चंस रखते हैं, बचे हुए आपको कल सुबह दे देंगे क्योंकि ज़्यादा फिर आप लोग एक साथ पढ़ेंगे तो भूल जाएंगे। तो 300 प्रश्नों की पूरी सीरीज है, अच्छे क्वेश्चंस हैं, सिर्फ अगर हो सका तो पूरे 200 क्वेश्चंस एक साथ दे देंगे, नहीं तो ये 300 में से 100-100 करके तीन पार्ट्स में दे देंगे। और अन्य क्लासेस भी आप लोग देखते रहिएगा, जो क्वेश्चंस गलत हो गए थे पहले उनको सही कर देंगे आप लोग। बाकी क्वेश्चंस को लगभग आपको 120 क्वेश्चन उस क्लास में कराए गए थे, बाकी क्वेश्चंस को देखिएगा और आइंदा से इस प्रकार की कोई गलती नहीं होगी। बस आप लोग जुड़े रहिएगा, तैयारी करते रहिएगा। इसके साथ ही साथ दोस्तों आज का आपका क्वेश्चन है, उसके पहले क्वेश्चन देख लीजिएगा, अनुवांशिकता को कौन सा सामाजिक संरचना माना जाता है? तो दोस्तों ये स्थायिक बताया गया है, अनुवांशिकता को क्या बताया गया है? स्थायिक बताया गया है, याद कर लीजिए। अब कल मैंने आपको जो सिद्धांत बताए थे उसमें हमने आपको एक चीज़ बताई थी, क्लासिकल कंडीशनिंग, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, कई बार पूछा गया है। तो क्लासिकल कंडीशनिंग का जो सिद्धांत दिया था ये किसने दिया था? अधिक से अधिक संख्या में कमेंट बॉक्स में आंसर करिएगा। पूरे क्वेश्चंस अगर समझ गए हों, क्लास पसंद आई हो तो दोस्तों लाइक करके जरूर बताइएगा, कमेंट बॉक्स में फीडबैक के रूप में भी जरूर बताइएगा। प्रत्येक चीज़ अच्छे से समझते रहिएगा, आपकी पूरी 100% तैयारी कराई जा रही है। आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं, अच्छे से देखते रहिए, तैयारी करते रहिए, बहुत बढ़िया, all the best, thank you दोस्तों।